हेलो गाइस, मेरा नाम अतुल और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि गूगल के क्रेडेंशियल हम कैसे गेट कर सकते हैं। अगर आप google login को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें client id और client secret की ज़रूरत होती है, तो वो चीज़ हम कैसे फाइंड कर सकते हैं तो उसको हम देखने जा रहे हैं आज। तो मैंने यहाँ पे एक नया अकाउंट सेलेक्ट किया हुआ है और जैसे ही आप यहाँ पे console dot cloud dot Google dot com पे आएंगे तो आपको इस तरीके से कुछ स्क्रीन दिखेगी। तो सबसे पहले जो एग्रीमेंट है इनको एक्सेप्ट कर लेना है और यहाँ पे एग्री बटन पे क्लिक किया मैंने। इसके बाद अभी हमने कोई भी प्रोजेक्ट यहाँ क्रिएट नहीं कर रखा है, तो आपको यहाँ पे नया प्रोजेक्ट क्रिएट करना होगा और प्रोजेक्ट का आप जो भी नाम देना चाहें, जैसे मैंने इसका नाम टेस्ट दे दिया और ऑर्गेनाइजेशन मेरा कुछ है नहीं तो मैं नो ऑर्गेनाइजेशन ही रहने देता हूँ। तो इससे जो है हमारा एक प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। तो अभी हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे जाके जो है हम अपना प्रोजेक्ट जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। तो प्रोजेक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको A P Is and service, services में जाना है। इसके बाद आपको जाना है क्रेडेंशियल्स में और अगर आपको client id और सीक्रेट आईडी चाहिए तो यहाँ पे आपको क्रिएट क्लाइंट क्रेडेंशियल्स करना होगा। इसके बाद OAuth client id पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको क्या करना होगा, डायरेक्टली आप जो है क्रेडेंशियल नहीं गेट कर सकते हैं, उसके लिए आपको क्या करना होगा, कॉन्फ़िगरेशन करना होगा कंसेंट स्क्रीन पे। तो यहाँ पे क्लिक करके आ, यहाँ पे कुछ चीज़ें हमें फॉलो करनी होंगी इस स्क्रीन पे, तो उनको फॉलो कर लेते हैं। तो एक्सटर्नल मैं बनाता हूँ अभी यूज़र और यहाँ पे ऐप का नाम दे देता हूँ लाइक टेस्ट ऐप और ईमेल आईडी और ये जो इन्फॉर्मेशन आप चाहें तो फिल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आ, दे देता हूँ लाइक तुलफाइंड एट द रेट। तो ये आपके जो कंसेंट स्क्रीन है यहाँ से आपको कंप्लीट करनी है। सेव कंटिन्यू, ये रिव्यू कर सकते हैं। उसके बाद बैक टू डैशबोर्ड। तो यहाँ पे हमारा कंसेंट स्क्रीन जो है वो कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है। अब आपको वापस से क्रेडेंशियल्स में जाना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, अगेन यहाँ पे क्रिएट क्रेडेंशियल्स पे क्लिक करना है और OAuth client ID. अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अपनी एप्लीकेशन सेलेक्ट करनी है, एंड्रॉयड वेब जो भी जिस टाइप की आप एप्लीकेशन के लिए क्रेडेंशियल्स चाहते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे क्लाइंट का नाम दे सकते हैं, जैसे कि मैंने लिख दिया नेक्स्ट ऐप और यहाँ पे आप यू आर आई दे सकते हैं, जो भी आपके वैलिड यू आर एल्स हैं, फ्रंट एंड के यू आर एल जहाँ से ए पी आई कॉल्स आएगी, ठीक है। तो अगर हम देना चाहें तो मान लीजिए अगर आपको टेस्टिंग करनी है तो लोकल होस्ट आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, या फिर जो आपके डिप्लॉयड यू आर एल्स हैं वो आप यूज कर सकते हैं, ठीक है, जो भी आपके डोमेन होंगे। और यहाँ पे ऑथराइजेशन के बाद जो रिडायरेक्ट यू आर आईज़ आपको देनी है वो सारी आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। तो इसके लिए डिफरेंट टाइप के आप प्रोवाइडर्स होते हैं, तो वो आपको वहाँ से पता, जैसे हमें नेक्स्ट ऑथ यूज करना है, नेक्स्ट ऑथ, तो आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा इससे। गेट स्टार्टेड प्रोवाइडर्स और सॉरी, यहाँ पे आप गूगल देखोगे तो यहाँ पे इन्होंने बताया कि जो ऑथराइज रिडायरेक्ट यू आर आईज़ होती है वो कुछ इस तरीके से होंगी। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, लोकल होस्ट के लिए इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे हम कर देते हैं पेस्ट और यहाँ पे हम करते हैं क्रिएट। तो इतना करने के बाद जो है अब आपके पास जो है client id और सीक्रेट आईडी है, ठीक है। तो ये हमारी client id हो गई, ये हमारी सीक्रेट आईडी हो गई। तो इनको आप यूज करके जो है google login को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे गूगल साइन इन को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो इसी तरीके से आप ज़रूरी नहीं नेक्स्ट ऑथ से इम्प्लीमेंटेशन करें, आप किसी और प्रोवाइडर से, किसी और लाइब्रेरी के थ्रू जो है ये इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं। तो वहाँ पे कुछ डिफरेंट चीज़ें होंगी। तो आज हमने देखा कि client id और client secret हम कैसे गेट कर सकते हैं। और आप ये client id यूज़ नहीं करिएगा क्योंकि मैं इनको अभी डिलीट कर दूंगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.